madhya pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री तथा कांग्रेस के दिग्गज नेता digvijay singh द्वारा आज भोपाल में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने अध्यक्ष पद को लेकर कई नई बातें बताई और यह भी कहा कि madhya pradesh में विधान परिषद का गठन किया जाएगा। उन्होंने यह भी कहा कि madhya pradesh में विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव नियमानुसार हुआ है। digvijay singh ने कहा कि इसमें कोई गड़बड़ी नहीं हुई है और अध्यक्ष का चुनाव जो नियम है उनके अनुसार ही किया गया है। उन्होंने यह भी मांग की पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से कि वे राज्यपाल से माफ़ी मांगे। उनका यह भी कहना था कि अध्यक्ष पद के चुनाव को लेकर भारतीय जनता पार्टी द्वारा अनर्गल प्रलाप किया जा रहा है। उन्होंने पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पर यह आरोप लगाया कि वे अपनी हार को पचा नहीं पा रहे हैं। उन्होंने एक गंभीरतम आरोप तो यह लगाया कि नरोत्तम मिश्रा और विश्वास सारंग ने विधायकों को अपहरण किया था, यानी उनकी किडनैपिंग की थी। उन्होंने कहा कि उदाहरण के लिए बैजनाथ कुशवाहा को ले जाया गया और उन्हें 100 करोड़ रुपए देने का लालच दिया गया। कुल मिलाकर digvijay singh की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज जो आरोप लगे हैं उससे ऐसा लगता है कि भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बीच आने वाले समय में संघर्ष और तेज हो जाएगा।
नमस्कार दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साइड में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे घमासान से जुड़ी हर ताज़ा अपडेट्स आप तक सबसे पहले पहुंचे।